दोस्तों आज की इस वीडियो में हमें कैसे स्टॉक की बात करेंगे जिसका इंट्रैंसिक वैल्यू आप देखेंगे 181 रुपए का है और इस कंपनी का जो करेंड प्राइज है वो है 72 रुपीज का यानि 181 रुपए वाला सेर आपको मिलना है 72 रुपए में तो ऐसे में क्या कंपनी का फंडामेटल वीक है या पिर कैसा इस कंपनी का फंडामेटल कंपनी का टेक्निकल व्यू क्या कहता है सब कुछ एनलाइज करके आम आपको इस वीडियो के इंदर पूरा डिटेल बताएंगे तो वीडियो में लास्तक बने रहे हैं कोई भी पार्ट मिस न करें ले 177 क्रोड का सब्सक्राइब टो 577 करोड़ का मार्केट क्याक करा है वहिए अगर इस कम्पनी के 52वीक हाई और 52वीक लोग बात करें तो आप दौन क 5,0-70पैसर इस कंपनी ने लोग बनाया था 52 week high की बात करते हैं तो 137 रुपए का level आपको देखने को मिल जाएगा अगर इस company के उपर हम debt की बात करते हैं तो आपको थोड़ा सा debt देखने को मिलेगा 3.30 करोड का अगर इस company के promoters holding की बात कि तो 53% का promoters holding का strong detail आपको देखने को मिलता है अगर वहीं इस company के investment की बार के तो investment आपको zero देखने को मिलेगा जबकि company के पाथ जो inventory है वो 19.5 करोड का detail है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा overall जो detail है इस company का वो आपको strong detail देखने को मिलता है तो देखते हैं इस company के और detail दोस्तों अगर इस company के नाम की बात करें तो मैं बात करा adsop e-retail limited आप देखेंगे 72 रुपीज पे आज यह company close हुआ है अगर वहीं इस company के sectors की बात करें तो आप देखेंगे यह company बिलॉंग करता है global ayurvedic, personal care और agriculture products से related है यह FMCG sector से बिलॉंग करता है तो देखेंगे इस company के technical view को दोस्तों अगर इस company के technical view की बात करें तो आप देखेंगे यह company जो की काफी तेजी के साथ ग्रो कर रहा था उपर जाकर resistance वियर्स करता है इस level पे और वहां से गिरना इस्टार्ट कर देता है company 50 दिनों के moving airways और 200 दिनों के moving airways को break करके उनके नीचे आ चुका है इसका मकलब है कि इस company में अभी और gear out आपको देखने को मिलेगा दोस्तों जिन लोगों ने इस company को short term के लिए बाई किया है उन्हें चाचट उपे पे अपना stop loss लगाना चाहिए और इस company को आगे के लिए continue करना चाहिए company जैसा इस range को break करता है तूरंत short term बालों को निकल जाने की तैयारी कर लेनी चाहिए long term के लिए जिन लोगों ने बाई किया है बिल्कुल hold करके चलें पैनिक न करें हलाकि small size है तो थोड़ा सा आपको risk ज़्यादा देखने को मिलेगा लेकिन आपको panic करने से कोई शायदा नहीं होने वाला है इसलिए आपको long term के लिए hold करके चलना चाहिए phrase buyer अभी फिलार के लिए दूर है company support बना ले उसके बाद इस company को buy करके चल सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना वी वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें thank you for watching this video